पति पत्नी के रिश्ते या बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड के रिश्तों में दरार आती है, वो ना टूटे, इसके लिए क्या करना चाहिए? इसलिए काफ़ी लड़के या शादीशुदा लोग मेरे संपर्क करते रहते हैं, तो उनके रिश्तों में दरार है, तनाव है, तो क्या करें? तो आइए उसके बारे में आज बातचीत करते हैं। मैं बातचीत करूंगा लड़कों के लिए या हस्बैंड के लिए, पति है उनके लिए। क्या है कि हर स्त्री को ऐसा लगता है कि मेरा देखभाल करने वाला, मेरे लिए कोई त्याग करने वाला, कुछ त्याग करने वाला, मेरी मदद करने वाला, मेरा मान सम्मान करने वाला कोई व्यक्ति होना चाहिए। और वो यदि व्यक्ति वो अपने बॉयफ्रेंड में या अपने हस्बैंड में देखती है तो उसको अच्छा लगता है और फिर उसके ऊपर वो प्यार करती है। यदि हस्बैंड या बॉयफ्रेंड यदि उसको उसकी देखभाल नहीं करता है या उसको सपोर्ट नहीं करता है और उसको जो तकलीफ होती है वो काम करता है, तो फिर रिश्तों में दरार आती है। समझो उसको तकलीफ होती है कि भाई बहुत ज़्यादा मोबाइल के ऊपर नहीं रहना चाहिए और आप ज़्यादा मोबाइल के ऊपर है। उसको तकलीफ होती है कि भाई आपने झूठ नहीं बोलना चाहिए और आप छोटी छोटी बात के ऊपर झूठ बोलते हो। उसको तकलीफ होती है कि नहीं आपने समय दिया वो समय पे मिलना चाहिए और आप समय पे नहीं मिलते हो। तो फिर जो बात में सामने वाले को तकलीफ होती है वो यदि आप काम करते हैं तो फिर डेफिनेटली आपका प्यार कहाँ है? फिर आपका तो प्यार ही नहीं है। देखो, यदि वो लड़की आपको सम्मान देती है, आपका सम्मान करती है, और यदि आपका सम्मान प्यार से ज़्यादा है तो वो आपको कभी नहीं छोड़ेगी। यदि उसने सम्मान देना, मतलब उसके मन में सम्मान रहना, आपके बाद मान सम्मान रहना, वो प्यार से ज़्यादा है तो आपको कभी छोड़ेगी नहीं। मगर प्यार बहुत ज़्यादा है और मान सम्मान नहीं है तो छोड़ना हो सकता है, गारंटी नहीं है। तो मुझे देखना है कि भाई अपना मान सम्मान है कि नहीं है और उसका मान सम्मान अपन कर रहे कि नहीं कर रहे। नंबर दो की बात यह है कि लड़कियों को बहुत भावनाएं रहती है, इमोशनल बहुत रहती है और उनको प्यार भी चाहिए रहता है कि अपने ऊपर प्यार करने वाला कोई है, और वो अटेंशन सीकिंग ज़्यादा रहती है। मतलब मेरे तरफ अटेंशन देखना चाहिए, देना चाहिए सामने वाले ने, और वो अटेंशन सामने वाले ने उसके तरफ देखना चाहिए, उसका ख्याल रखना चाहिए, उसके ऊपर ख्याल करके उसको मान सम्मान देना चाहिए, उसको कुछ ना कुछ करते रहती। वो आदमी ने सेंसिटिव होना जरूरी है और वो सेंसिटिव रह के उसको टाइम टू टाइम उसको एक्नॉलेज करना, उसको अप्रिशिएट करना किया तो उसको एक दिल को खुशी लगती है, उसको भावनिक सहारा मिलता है, उसके इमोशंस जो है वो पूरे हो जाते हैं। वो प्यार चाहती है, प्यार मिल जाता है।
तो उसको रोकना, टोकना, दोष देना ये ना करते हुए उसके इमोशंस जो है वो स्टेबल कैसे रहेंगे, उसके इमोशंस भावनिक पूर्ति कैसी होंगी, उसको प्यार कैसा मिलेगा, और जो भी उसके अप्स एंड डाउन्स है उसमें उसको सपोर्ट कैसे हम करेंगे, वो हम देखते हैं तो लड़के आपको कभी छोड़ेंगे नहीं। तीसरी बात जो है वो है कि क्या आप सामने वाले की गलतियां माफ करते हो और भूल जाते हो। हर व्यक्ति की तरफ से गलतियां होती रहती है। छोटी से छोटी गलती हो सकती है कि गुस्सा किया बिना वजह का, या और कोई बड़ी गलती कर ली, तो क्या आप वो गलती पकड़ के रखेंगे और बार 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 वही गलती दोहराएंगे? बार बार यदि वही गलती दोहराएंगे सामने वाले को बहुत दुख हो जाएगा कि ये तो गलती पकड़ के बैठता है और बार बार वही दोहराता है। नहीं, एक साल पहले ऐसा हुआ था, तूने मुझे ये बोला था, एक साल पहले बोला था, वही पकड़ के बैठेंगे आप। नहीं, तुमने पिछले बार ऐसा किया था, तुम अब भी ऐसा करेंगी, यही पकड़ के बैठेंगे। तो ये ना करते हुए वो जो गलतियां हुई है क्या आप उसको माफ कर सकते हैं और भूल जा सकते हैं? तो यदि आप भूलते हैं, माफ कर सकते हैं, तो रिश्ते बहुत अच्छे बन जाएंगे, रिश्ते टूटेंगे नहीं। तो ये वीडियो रिश्ते ना टूटने के लिए, रिश्ते पकड़ के रखने के लिए, और यदि आप चाहते हैं कि लोगों को ये वीडियो अपने शेयर करना चाहिए ताकि लोगों के रिश्ते और गहरे हो जाएंगे, तो जरूर लोगों को ये शेयर करो। Thank you very much.